ओम शांति। 27 मार्च 2024 की साकार मुरली से होमवर्क। Aaj ki Murli se हम लक्ष्य लेंगे, बाप की श्रीमत पर चल संपूर्ण पवित्र बनने का पुरुषार्थ करना है। आज का दिन दादी जानकी का स्मृति दिवस है, तो दादी की जो मुरली में शिक्षाएं आई हैं उन शिक्षाओं को पढ़कर उनको स्मृति में रखते हुए चेक करना है, ये शिक्षाएं मैंने अपने जीवन में कहाँ तक धारण की हैं, अगर नहीं धारण हुई है उसका कारण क्या है और धारण करने के लिए मुझे क्या पुरुषार्थ करना है। हर बाबा की मुरली में संपूर्णता के लिए ही बाबा हमें बातें बताते हैं, तो संपूर्ण पवित्र बनने के लिए पहली श्रीमत है बाबा की, देही अभिमानी बनो, क्योंकि बाबा ने कहा श्रीमत पर चलने से ही तुम श्रेष्ठ बन सकते हो। तो देही अभिमानी बनने के लिए आज बाबा ने विशेष अटेंशन दिलवाया, क्योंकि अगर तुम देही अभिमानी बनते हो तभी तुम आवाज से परे वापस जा सकते हो। तो ये अभ्यास करने के लिए आज हम अटेंशन देंगे। मैं आत्मा इस देह से न्यारी हूँ और बाप से शक्तियाँ लेकर अपने अंदर भर रही हूँ, अपने आप को शक्तिशाली बनाती जा रही हूँ और मैं आत्मा इस पुराने शरीर के पुराने स्वभाव, पुराने संस्कार और कमजोरियों से मुक्त होकर के पावन बनकर संपूर्णता के समीप आती जा रही हूँ। ये अभ्यास आज देही अभिमानी बनने के लिए करना है। दूसरी श्रीमत बाबा ने कहा कि अपनी जो सृष्टि चक्र है उसको बुद्धि में फिराते रहो, क्योंकि चक्र को फिराने से माया के चक्र से हम बचे रहेंगे। Aaj ki Murli में बाबा ने अटेंशन दिलवाई कि आदि में संपूर्ण निर्विकारी दुनिया होती है, सचखंड होता है, देवताएं होते हैं, दैवी गुण वाले होते हैं, वो मीठी नदियों के किनारे रहते हैं, अर्थात उनके महल जहाँ होते हैं वहाँ मीठी नदियाँ होती हैं, वहाँ अथाह अनाज होता है, वहाँ विकार नहीं होता, किसी प्रकार की कामना नहीं रहती, वहाँ सभी श्रेष्ठाचारी होते हैं। जब हम मध्य में आते हैं, सतयुग में तो एक धर्म होता है, मध्य में अनेक धर्म हो जाते हैं, तो बाबा ने कहा बाकी सभी धर्म की आत्माएं मुक्ति धाम से नीचे आती हैं और हम देव आत्माएं जीवन मुक्ति से नीचे आती हैं। तो उसको ही मध्य, मध्य में जब ऐसा होता है तो रावण का राज्य शुरू हो जाता है और दुखी होना शुरू हो जाते हैं। अंत में बाबा आकर के हमें शिक्षाएं देते हैं और बाबा जब आते हैं तो ये हमारा एक दिव्य जन्म होता है, तो हमें बेहद की बुद्धि भी मिलती है। इस अंतिम जन्म में, इस पुरुषोत्तम संगम युग पर फिर हम पुरुषोत्तम बनने का पुरुषार्थ करते हैं, क्योंकि हमने ही 84 जन्म लिए हैं, हम आत्माएं ही देवता थी और हम ही फिर देवता बनने का पुरुषार्थ करते हैं। इसके नेक्स्ट बाबा की श्रीमत है मामेकम याद करो। मुझ एक को याद करने के लिए अपने को आत्मा समझना होगा, तो आत्मा के संबंध सारे बाबा के साथ है। संबंधों का रस बाबा से लेते रहना है कि बाबा के जब हम बनते हैं तो सर्व शक्तियों का वर्षा हमें मिलता है। तो अंतर्मुखी होकर के आज सारा दिन सर्व शक्तियों का सहयोग लेते रहना है। बाबा ही टीचर बन करके हमें ज्ञान देते हैं। ये ज्ञान गति और सदगति का ज्ञान है। तो बाबा नॉलेजफुल है। जो बाबा सत्य ज्ञान सुनाते हैं, इस सत्य ज्ञान को जो सत्य टीचर के द्वारा सुनाया जा रहा है उसको जीवन में धारण कर भविष्य में ऊंच पद पाना है, क्योंकि इसी ज्ञान से हम राइटियस बनते हैं और सचखंड के मालिक बनते हैं। और सतगुरु जो है वो सर्वशक्तिमान भव का हमें वरदान देते हैं और साथ में हमें ज्ञान का तीसरा नेत्र देते हैं। इस ज्ञान के तीसरे नेत्र से हम आत्मा और परमात्मा को देखकर उनको याद करके संपूर्णता को प्राप्त कर सकते हैं। नेक्स्ट श्रीमत बाबा ने दी बेहद की वैराग्य वृत्ति की। बाबा ने कहा जब मैं आता हूँ तो तुम्हार, तुमने जो भी भक्ति मार्ग में पढ़ा है उस सब कुछ को भूल जाना है। ये भूलना ही बेहद का वैराग्य है। दूसरी विधि, दूसरी बात है बेहद का वैराग्य मतलब समर्पणता, त्याग और भाग्य की स्मृति। जब हम बाबा के बनते हैं तो बाबा ने कहा तुम अपने तन मन धन से सेंटर खोलते हो, और जब हम सेंटर खोलते हैं, जो सेंटर खोलते हैं वही राज्य के अधिकारी बनते हैं, राज्य भाग्य लेते हैं, क्योंकि सेंटर पर जो शिक्षा मिलती है उस शिक्षा से वो आत्माएं, उनको सत्य बाप का ज्ञान अच्छा लगता है और देवता घराने की आत्माएं इस ज्ञान में चलती हैं, तो इससे हमारा भी भाग्य बनता है। नेक्स्ट शिक्षा है, बाबा ने कहा कि ये श्रीमत को ध्यान में रखना है, ड्रामा का जो गुह्य राज है। जब बाप ब्रह्मातन में प्रवेश करते हैं तो तुम बच्चे, बाबा ने कहा, बिना किसी के परवाह किए तुम मेरे पास आ जाते हो। ये ड्रामा का राज है, हर आत्मा का अपना एक्यूरेट पार्ट है। इस ड्रामा के गुह्य राज को बुद्धि में रखना है कि हर आत्मा का इस ड्रामा में एक्यूरेट पार्ट है। जब ड्रामा की स्मृति होगी तो हम अचल अडोल रहेंगे और पुरुषार्थ कर सकेंगे। ओम शांति।